जय हिंद, मैं ललित खत्री और आप देख रहे हैं राजस्थान में तेजी से बढ़ता mttv india. आज बात पाकिस्तान से आई नीता की, जिसका रिश्ता अजमेर से हो गया और अब पंचायत का चुनाव लड़ रही
Myra Fashions, an exclusive range of designer collection. Swami Complex and Vega Mall, Ajmer.
है। पूरे देश में जहां नागरिकता कानून को लेकर विरोध और समर्थन में प्रदर्शन देखने को मिल रहे हैं, उसी बीच सी ए ए से संबंधित एक खबर राजस्थान से आई है। ये है पाकिस्तान से पढ़ने के लिए भारत आई हिंदू शरणार्थी नीता कंवर सोढा, जिन्हें सरकार ने हाल ही चार महीने पहले भारत की नागरिकता प्रदान की है। नीता कंवर अब टोंक जिले के नटवाड़ा ग्राम पंचायत से सरपंच का चुनाव लड़ रही है। नीता कंवर को पिछले आठ साल के लंबे इंतजार के बाद नागरिकता कानून के जरिए नागरिकता मिली है और नागरिकता मिलने के साथ ही नीता कंवर टोंक जिले में नटवाड़ा पंचायत चुनाव में अपना भाग्य आजमा रही है। ये वही नीता है जो अपनी बहन और चाचा के साथ साल दो हज़ार एक में जोधपुर आई और अब भारत की नागरिक है। खास बात यह है कि नीता के माता-पिता और भाई पाकिस्तान के सिंध में ही रहते हैं। नीता पाकिस्तान से पढ़ने के लिए भारत आई। इन्होंने बारहवीं हैदराबाद सिंध से पूरी कर अपनी स्नातक की पढ़ाई अजमेर के सोफिया कॉलेज में पूरी करी। पढ़ाई पूरी करने के बाद नीता कंवर की शादी नटवाड़ा राज परिवार के ठाकुर लक्ष्मण कंवर के बेटे पुण्य प्रताप कंवर से दो हज़ार ग्यारह में हुई। शादी के बावजूद नीता को भारतीय नागरिकता हासिल करने में आठ साल लग गए। नीता कंवर के अनुसार केवल सी ए ए के जरिए ही भारत में अच्छा जीवन यापन और अच्छी शिक्षा प्राप्त की जा सकती है। एक मीडिया रिपोर्ट के मुताबिक नीता को भारतीय नागरिकता पाने के लिए लगभग तीन साल तक संघर्ष करना पड़ा। वर्ष दो हज़ार उन्नीस में ही सितंबर में टोंक प्रशासन ने उनकी नागरिकता की अर्जी स्वीकार कर ली। नीता के अनुसार ससुराल की पृष्ठभूमि राजनीतिक रही है। ससुर भी तीन बार सरपंच रह चुके हैं। राजनीति में आने की प्रेरणा उन्हें उन्हीं से मिली है। इसके बाद जब गांव में सरपंच पद के लिए महिला सामान्य सीट आरक्षित हो गई तो उन्होंने चुनाव लड़ने का निर्णय किया। नीता के मुताबिक वह लैंगिक समानता, महिला सशक्तिकरण, सभी के लिए अच्छी शिक्षा और बेहतर चिकित्सा सुविधा प्रदान करने के लिए उन्हें रोजगार देने के अवसर भी प्रदान करना चाहती है। अगर आप ये वीडियो फेसबुक पर देख रहे हैं तो mttv india के पेज को फॉलो करें और अगर ये वीडियो यूट्यूब पर देख रहे हैं तो वहां सब्सक्राइब करें। वीडियो जर्नलिस्ट राजवीर सिंह के साथ मैं ललित खत्री।